Hello everyone, welcome to back once again at RinaAcademy. दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Rina Academy में। आज मैं आप लोगों के सामने हिंदी व्याकरण की सबसे बड़ी टॉपिक समास में बहुव्रीहि समास भाग थ्री लेकर आई हूँ। अगर आपने मेरा वीडियो भाग वन और भाग टू नहीं देखा है तो देख लीजिए, वरना समझ में नहीं आएगी। तो भाग वन और भाग टू का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो शुरू करते हैं भाग थ्री बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास, आइए देखते हैं बहुव्रीहि समास की परिभाषा क्या कहता है। जिस समास पद के दोनों पद गौण होते हैं यह तथा यह दोनों पद मिलकर तीसरे पद तीसरे पद को अस्तित्व में लाते हैं और वही पद हमारा प्रधान होता है, यानी वही पद यानी तीसरा पद प्रधान होता है, उसे हम बहुव्रीहि समास कहते हैं। आइए यहाँ पे मैथ के माध्यम से मैं समझाती हूँ। दोनों पद यानी पहला पद और दूसरा पद यानी पूर्व पद और उत्तर पद, दोनों पद बहुव्रीहि समास कहता है कि दोनों पद प्रधान नहीं है, ना ये पद प्रधान है और ना ही ये पद प्रधान है, बल्कि जो तीसरा आता है ये वाला पद प्रधान है। आइए उदाहरण के माध्यम से भी बताती हूँ। पीताम्बर समस्त पद को ले ले, इसका विग्रह हुआ पीत प्लस अंबर, यानी पीला है कपड़ा जिसका कृष्ण। यहाँ न पीत प्रधान है न अंबर, बल्कि पीले कपड़े वाला कृष्ण प्रधान है। यहाँ बहुव्रीहि समास हुआ, यानी हुआ जो कृष्ण है वो प्रधान है। तो इस प्रकार बहुव्रीहि समास की परिभाषा कहता है कि ना जब पहला पद प्रधान है न दूसरा पद प्रधान है, बल्कि जो तीसरा पद आता है वो प्रधान है। तो ये हमारा बहुव्रीहि समास कहलाया। आइए कुछ बहुव्रीहि समास का उदाहरण देखते हैं। ये हमारा समस्त पद है और ये हमारा विग्रह है। निशाचर विग्रह हमारा होगा निशा में आचरण यानी घूमने फिरने वाला, करने वाला, अर्थात कौन होगा? राक्षस, यानी रात में जो घूमता है वो क्या कहलाता है? राक्षस। देवराज, वह जो देव का राजा है अर्थात इंद्र।
वज्रपाणी, वह जिसके पाणी यानी हाथ में वज्र है अर्थात इंद्र। सचीपति, वह जो सची का पति है अर्थात इंद्र। चक्रपाणि, वह जिसके पाणी में चक्र है अर्थात कृष्ण। गिरिधर, वह जो गिरी को धारण करते हैं अर्थात कृष्ण। तो इन सब समस्त पद में न पहला पद प्रधान है और ना ही दूसरा पद प्रधान है, अर्थात जो तीसरा आता है वह पद प्रधान होता है। वही हमारा बहुव्रीहि समास का उदाहरण है। मुरारी, वह जो मुर यानी राक्षस का नाम के अरि यानी शत्रु अर्थात कृष्ण। मकर ध्वज, वह जिसका मकर का ध्वज है अर्थात कामदेव। कुसुम शर, वह जिसके कुसुम के सर यानी बाण है अर्थात कामदेव। आशुतोष, वह जो शीघ्र यानी आंसू तुष्ण हो जाते हैं अर्थात शिव। चंद्रमौली, वह जिसके मौली यानी मस्तक पर है चांद अर्थात शिव। वाग्य देवी, वह जो वाक यानी भाषा की देवी है अर्थात सरस्वती। श्रीश, वह जो श्री यानी लक्ष्मी के ईस, ईस यानी पति है अर्थात विष्णु। दीनानाथ, वह जो दीनों के नाम यानी स्वामी है अर्थात ईश्वर। मयूर वाहन, वह जिसका मयूर वाहन है अर्थात कार्तिकेय। दीनानाथ, वह जो दीन के नाथ यानी स्वामी है अर्थात सूर्य। शैल नंदिनी, वह जो शैल यानी हिमालय की नंदिनी यानी पुत्री है अर्थात पार्वती। गिरिजा, वह जो गिरी यानी हिमालय की पुत्री है अर्थात पार्वती। पीताम्बर धारी, वह जो पीला वस्त्र धारण करते हैं अर्थात कृष्ण। एक से अधिक समास वाले शब्द। घनश्याम, वह जो घन यानी बादल के समान श्याम यानी काले हैं अर्थात कृष्ण। कमल नयन, कमल के समान है नयन जिसके अर्थात राम या विष्णु।
दशानन, दस है आनन यानी मुख जिसके अर्थात रावण। चतुरानन, चार है आनन मुख जिसके अर्थात ब्रह्मा। लंबोदर, लंबा है उदर जिसका अर्थात गणेश। षडानन, छह है आनन मुख जिसके अर्थात कार्तिकेय। महादेव, वह जो देव में महान है अर्थात शिव। त्रिलोचन, तीन है लोचन जिसके अर्थात शिव जी। चतुर्भुज, चार है भुजाएँ जिसकी अर्थात विष्णु। चक्रधर, चक्र धारण करने वाला अर्थात कृष्ण। पीताम्बर, पीत है वस्त्र जिसका अर्थात Krishna। Please like, subscribe, comment my channel.